हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ ईश्वर की अपार करुणा और दया से आप सब खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे और साथ ही पेरेंट्स की गाइडेंस में पढ़ाई भी कर रहे होंगे। तो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे Varn Aur Varnmala. बच्चों, बोलते समय हमारे मुंह से अनेक ध्वनियाँ निकलती हैं। इन ध्वनियों के टुकड़े नहीं किए जा सकते। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है और इन ध्वनियों के संकेत चिन्हों को वर्ण या अक्षर कहते हैं। बच्चों, आज हम स्वर और व्यंजन की कुछ बारीकियों को भी सीखेंगे। स्वर, जिन वर्णों का उच्चारण स्वतंत्र रूप से होता है, अर्थात जिनके उच्चारण में किसी अन्य वर्ण की मदद नहीं ली जाती, उन्हें स्वर कहते हैं। हिंदी में स्वरों की संख्या ग्यारह है। आ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। बच्चों, स्वरों को भी दो भागों में बांटा गया है, हास्य स्वर और दीर्घ स्वर। हास्य स्वर को मूल स्वर भी कहते हैं। इन्हें बोलने में दीर्घ स्वरों की अपेक्षा कम समय लगता है। इनकी संख्या चार है, आ, ई, उ, री। दीर्घ स्वर, बच्चों, दीर्घ स्वरों को बोलने में मूल स्वर यानी हास्य स्वर की अपेक्षा दो गुना समय लगता है। दीर्घ स्वरों की संख्या सात होती है, आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। बच्चों, अब स्वर के बाद आता है व्यंजन। जिन ध्वनियों के उच्चारण में स्वर वर्णों की मदद लेनी पड़ती है उन्हें व्यंजन कहते हैं। हिंदी में व्यंजनों की संख्या तैंतीस है। इन्हें भी तीन भागों में बांटा गया है। पहला स्पर्श व्यंजन, दूसरा अंतःस्थ व्यंजन, तीसरा ऊष्म व्यंजन। स्पर्श व्यंजन, इसके नाम से ही पता चलता है, स्पर्श मतलब छूना या टच करना। इन व्यंजनों का उच्चारण करते समय हमारी जीभ मुख के किसी न किसी भाग का स्पर्श करती है, तभी इन्हें स्पर्श व्यंजन कहा जाता है। इसके अंतर्गत का से मा तक के सभी वर्ण आते हैं। ध्यान दीजिएगा, स्पर्श व्यंजन में का से मा तक के सभी वर्ण आते हैं। दूसरा है अंतःस्थ व्यंजन। अंतःस्थ का मतलब होता है भीतरी या बीच में। बच्चों, इन वर्णों का उच्चारण करते समय जीभ मुख के किसी भाग को पूरी तरह स्पर्श नहीं करती है, तभी इन्हें अंतःस्थ व्यंजन कहते हैं। ये वर्ण हैं या, रा, ला, वा।
अब आता है ऊष्म व्यंजन। इसके नाम से ही प्रतीत होता है ऊष्मा या गरम। जिन वर्णों के उच्चारण में मुख से गरम श्वास निकले, उन्हें ऊष्म व्यंजन कहते हैं। ये वर्ण हैं शा शा, सा, हा। अब हम इसके बाद देखेंगे बच्चों Varnmala. Varnmala क्या है? सभी स्वर और व्यंजन वर्णों के व्यवस्थित और क्रम से लिखे समूह को Varnmala कहते हैं। वर्णों के व्यवस्थित और क्रम से लिखे हुए समूह को Varnmala कहते हैं। बच्चों, हिंदी भाषा में 11 स्वर और 33 व्यंजन एक निश्चित क्रम में आते हैं। इस प्रकार हिंदी Varnmala में कुल 44 वर्ण होते हैं। बच्चों, आपकी बुक में विशेष तथ्य के अंतर्गत अनुस्वार, अनुनासिक और विसर्ग दिए गए हैं। अनुस्वार वर्ग के ऊपर लगने वाली बिंदु को अनुस्वार कहते हैं। इसका उच्चारण नाक से किया जाता है। इसे अंग बिंदु भी कहा जाता है, जैसे गंगा, हंस, सुंदर, पंख इत्यादि। अनुनासिक। अनुनासिक को बोलचाल की भाषा में चंद्र बिंदु भी कहते हैं। यह भी वर्ण के ऊपर लगती है। इसका उच्चारण गले और नाक दोनों से होता है, जैसे पाँच, सांप, गांव, चांद आदि। विसर्ग। बच्चों, विसर्ग वर्ण के बाद लगने वाला दोहरा बिंदु है। इसके उच्चारण करते समय हा की ध्वनि हमारे मुख से निकलती है, जैसे प्रातः, प्रायः, अतः, पुनः इत्यादि। संयुक्त व्यंजन। बच्चों, संयुक्त व्यंजन दो व्यंजनों के संयोग या मेल से बनते हैं। ये व्यंजन हैं छ, त्र, ज्ञ, श्र। ये चार हैं, छ, त्र, ज्ञ, श्र। कैसे? का प्लस शा छ, क्षत्रिय वाला। ता प्लस रा त्रा, त्रिशूल वाला। जा प्लस इया, इससे बनेगा ज्ञा, ज्ञानी वाला। शा प्लस रा श्रा, जिसे हम श्रीमान, श्रीमती, श्री आदि शब्द लिख सकते हैं। अब इसके बाद आता है बच्चों द्वैत व्यंजन। बच्चों, जब एक स्वर रहित और दूसरा स्वर सहित समान व्यंजन मिलाकर लिखे व बोले जाएं तो उसे द्वैत व्यंजन कहते हैं, जैसे पक्का, प्रसन्न, सच्चा, चम्मच, खट्टा हड्डी इत्यादि। बच्चों, अब हम देखेंगे वर्ण रा के विभिन्न रूप और इसके अंतर्गत रैफ और पदेन की मात्रा देखेंगे। रैफ, यह स्वर रहित रा है। व्याकरण की भाषा में इसे रैफ कहते हैं। इसका प्रयोग कभी भी किसी भी शब्द के पहले अक्षर में नहीं किया जाता। जैसे सूर्य, वर्षा, पार्क, दर्पण, पर्वत, धर्म आदि। तो बच्चों, आपने देखा कि इस रैफ में रा का प्रयोग या तो वर्ण दूसरे वर्ण में या बीच वाले बीच वाले वर्ण में या आखिरी वर्ण में किया गया है। पदेन। बच्चों, हिंदी भाषा में मात्राओं का एक महत्वपूर्ण स्थान है। बिना मात्राओं के किसी भी वाक्य की उत्पत्ति नहीं हो सकती। पदेन की मात्रा हिंदी भाषा में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। पदेन की मात्रा किसी भी पूर्ण अक्षर के नीचे लगाई जाती है। यह मात्रा रा से पहले पूरी पाई वाले अक्षर पर लगाई जाती है, जैसे क्रम, प्रकाश, चंद्र, नम्र, ग्रह, प्रयोग इत्यादि। बच्चों, पदेन की दूसरी जो मात्रा है वह भी अक्षर के नीचे लगाई जाती है और इसके कुछ शब्द मैं आपको बोल के बता रही हूँ, जैसे ट्रक, ट्रेन, ड्रम, राष्ट्रीय, ड्रामा, ड्राइवर आदि। हिंदी में स्वरों का प्रयोग का मतलब होता है मात्रा। व्यंजनों के साथ प्रयोग में आने वाले स्वरों के चिन्ह मात्रा कहलाते हैं। बच्चों, याद रखिएगा, एक वर्ण पर एक बार में एक ही मात्रा लगती है। कभी भी एक साथ दो स्वरों की मात्राएं नहीं लगती। आशा करती हूँ बच्चों, Varn Aur Varnmala आपको अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। इसके जितने भी अभ्यास कार्य हैं स्कूल वेबसाइट से देखकर आप अपनी कॉपी में लिखें और याद करें।